Subscribe कीजिए Harman Vlogs को and hit the bell icon. Hello दोस्तों, मैं Harman Vlogs आज एक और न्यू फ्रेश व्लॉग लेकर। सो, दोस्तों मेरा ये रूटीन है कि मैं अपनी सुबह ऑनलाइन क्लासेस के पहले गूगल पे टेक्निकल न्यूज़ देखता हूँ और और भी साइट्स हो गई, अमेज़ोन हो गया, उन पे चीज़ों के प्राइस देखता हूँ। तो आज मेरे पास बहुत सारी न्यूज़ है आप सबके लिए और अमेज़ोन पे मेरी तुरंत क्लास भी थी और मुझे ये जैसी मैंने प्राइस देखे ना, मेरे दिमाग में आप गाइस आ गए कि यार आपसे तो ये शेयर करनी है बात और आपको भी मैं प्राइस बताऊँ, ऐसी होता है। तो सबसे पहले देखो गाइस, हम बात कर लेते हैं एप्पल से। तो एप्पल का जो आईपैड मिनी है, wifi sixty four G B space grey colour, तो वो वैसे तो था thirty four thousand nine hundred rupees का, पर अमेज़ोन पर डिस्काउंट पे मिल रहा है thirty one thousand nine hundred rupees का। तो ये बहुत ही अच्छी चीज़ है। और एप्पल का iPad mini wifi two fifty six G B silver colour जो कि था forty eight thousand nine hundred rupees का, वो मिल रहा है forty five thousand nine hundred rupees में, सिक्स परसेंट ऑफ है। और मैं जैसे एप्पल की बात कर ही रहा हूँ तो एप्पल वालों ने अमेज़ोन पे एक डील निकाली है, वो है iPad seven generation ten point two inches wifi plus cellular one twenty eight G B space grey colour plus Apple pencil first generation. तो ये कॉम्बो है आईपैड और एप्पल पेंसिल का। तो ये इसके प्राइस थी original fifty seven thousand four hundred rupees, पर डिस्काउंट पे है fifty two thousand four hundred rupees. और मैंने बताया ये iPad seven generation ten point two inch मिलेगा, wifi cellular one twenty eight G B space grey colour plus Apple pencil first generation. और अगर आप जाएं अपना Apple iPad seven generation separately ख़रीदते हैं, इस कॉम्बो में नहीं ख़रीदते, तो ये है, वैसे तो था forty thousand nine hundred rupees का, पर डिस्काउंट में मिल रहा है thirty six thousand nine hundred rupees का, मतलब टेन परसेंट ऑफ है। तो गाइज़ एक एंड्रॉयड वालों के लिए भी मैंने न्यूज़ है मेरे पास, मतलब डिस्काउंट है। तो अब सैमसंग जो टैब है सैमसंग के, तो उसकी बात कर लेते हैं। तो सैमसंग टैब 10.1 इंच वाला, रैम इसकी है टू टू जी बी और थर्टी टू जी बी स्टोरेज है, wifi only black colour, sixteen thousand five hundred का था और फोर्टीन थाउजेंड का अमेज़ोन पे मिल रहा है, तो फिफ्टीन परसेंट ऑफ। और ये अगर हम बात करें एट पॉइंट ज़ीरो टैब की two thirty two G B storage WiFi plus four G वाला सैमसंग का टैब है। एलेवन परसेंट ऑफ़ है, बारह हज़ार रुपये का था, बारह हज़ार सात सौ पर मिल रहा है eleven thousand two hundred forty nine rupees में। तो चलो, ये तो हमने यहाँ पर एंड्रॉयड और एप्पल के थोड़े प्राइस और कंपैरिजन की हमने बात की है तो चलो आगे चलते हैं। मैं अभी बस खाना खा के फ्री हुआ हूँ और मैंने सुबह ही सोच लिया था कि मैं आप सबके साथ शेयर करूँगा जो मेरे पास न्यूज़ है, मैंने शॉर्ट लिस्ट कर ली है। तो या बाकी सलाह आपको देखो, जल्दबाजी में कोई भी सामान नहीं लेना चाहिए। देखो, मैंने अपनी सिस्टर को हेयर स्ट्रेटनर दिया था फ़िलिप्स का तो वो मुझे अमेज़ोन पे महँगा मिल रहा था, पर फिर मैं गया विजय सेल्स और सरगम भी है यहाँ दिल्ली में तो वहाँ भी मैंने पता किया था तो वहाँ महँगा था। फिर मैं विजय सेल गया तो विजय सेल पे मुझे बहुत ही अच्छी प्राइस पे मिल रहा था फ़िलिप्स का हेयर स्ट्रेटनर तो वहाँ से मैंने ले लिया। तो ऐसी होता है कि यार वीडियो के थ्रू नॉलेज मिल जाती है और आप भी मुझे कमेंट करो, आपको कहीं से नॉलेज मिलती है। और मुझे कमेंट से याद आया गाइस कि मेरी कई बार ना यूट्यूब पीछे से ही कमेंट बंद कर देता है मेरे वीडियोस के। मैं खोल, मैं एक दो बार खोलता भी हूँ, पर फिर बंद हो जाते हैं तो फिर मैं नहीं खोलता। मे बी चाइल्ड फेस देखते होंगे तो या। सो गाइस देखो पबजी लवर्स तो इतने सारे हैं, मैं भी हूँ, मेरा चैनल भी है खिलाड़ी ज़ीरो सेवन, इस पर रोड टू वन के सब्सक्राइबर्स हैं तो सब्सक्राइब कर लिंक है डिस्क्रिप्शन। तो यार पबजी लवर्स तो बहुत सारे होंगे और उनको इंडियन वर्जन का बेसब्री से इंतज़ार है। तो जो पबजी मोबाइल का इंडियन अकाउंट है इंस्टाग्राम का, उन्होंने उन पे गेम का लोगो जो अब इंडियन वर्जन की होने वाली पबजी, उसका लोगो भी रिलीज़ कर दिया है अपने इंस्टाग्राम पे, ऐसे होने वाले और लोगो पे इंडिया लिखा हुआ है, इंडिया के फ्लैग के कलर में। और बाकी जो रिली जो न्यूज़ ये फैल रही है कि जो कल ट्वेंटी तारीख को ऐप स्टोर और प्ले स्टोर पे पबजी मोबाइल वापस आ जाएगा। तो अब देखना ये और वैसे पबजी मोबाइल इंडियन जो यूट्यूब चैनल है उन्होंने उस पर एक छोटा सा टीज़र कह लो या ट्रेलर रिलीज़ किया है इंडियन वर्जन का। तो उसमें उन्होंने कुछ भी नहीं लिखा कि ट्वेंटी तारीख को हो रहा है। ये तो लोगों ने न्यूज़ ऐसे फैलाई है कि ट्वेंटी तारीख को पहले कुछ और तारीख बोली थी, अब ट्वेंटी कर दिया। तो अब देखना कल है कि नवंबर ट्वेंटी को पबजी वापस आएगा या नहीं। और बाकी जो ये भी एक र्यूमर फैल रहा है कि जो टैप टैप एप्लीकेशन है, जो कि चाइनीज़ एप्लीकेशन है, उस पर प्री रजिस्ट्रेशन शुरू हो चुकी है।
इंडियन वर्जन की और फौजी गेम की, जो कि अभी रिलीज़ होने वाला है, उसका भी ट्रेलर रिलीज़ हो गया फौजी गेम का। तो ये करनी चाहिए या नहीं उस पर प्री रजिस्ट्रेशन तो यार बिल्कुल भी नहीं करें, उससे आपको पहले तो नहीं मिलने वाली गेम, बस ये होएगा जैसी आएगी गेम तो तुरंत आपको मिल जाएगी। ये तो हम जैसी आएगी हम प्ले ऐप स्टोर प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लें। अब ये क्यों नहीं करनी चाहिए वो मैं आपको बता देता हूँ। उसमें आपका ईमेल एड्रेस मांगेंगे, आपका फ़ोन नंबर मांगेंगे, और फ़ोन नंबर से क्या हो रहा है ना कि कई लोगों का बैंक अकाउंट हैक हो गया है, टैप टैप वालों ने कर लिया है। तो प्री रजिस्ट्रेशन तो बिल्कुल मत कीजिए कीजिए थोड़ा सा वेट कर लीजिए, जब पबजी मोबाइल इंडियन वर्जन आएगा तभी आप इंस्टॉल कीजिए। तो या और गाइस अब बात कर लेते हैं ओप्पो के फ़ोन की। अब यार मेरे साथ जो मेरे ऑडियंस है ओप्पो के फ़ोन तो हो गई, तो ओप्पो लवर्स आप सबके लिए खुशखबरी है, जो ओप्पो फाइंड एक्स थ्री आने वाला है ओप्पो ओप्पो का अगला फ़ोन। तो जैसे ओप्पो के फ़ोन की जो डिस्प्ले होती है वो थोड़ी सी छोटी डिस्प्ले होती है, पर जो अब आने वाला है Oppo find X three two thousand twenty में नहीं आने वाला, 2021 में आने वाला है। तो बिग डिस्प्ले होएगी थोड़ी सी उसकी, तो बहुत ही अच्छा होने वाला है। ये कहा गया है ओप्पो की ऑफिशियल साइट पे कि Oppo find X three launch होएगा 2021 में, ठीक है। अब देखो बहुत सारे, ये नहीं एप्पल, एंड्रॉयड में भी डिवाइसेस में हीटिंग की प्रॉब्लम तो देखो आम सी होती है। अब हम गेम खेल रहे हैं, हीट हो गया, तो एप्पल हमारे यूज़र्स के लिए लेके आया है जो आईफोन है वो थोड़े नए मॉडल के लाइक 12 प्रो, 12 मिनी, 12 प्रो मैक्स, तो उनमें क्या होएगा एप्पल मैग सेफ कूलिंग होती है एक, वो क्या होता है जैसे फ़ोन के कवर पे नहीं होती, वो फ़ोन के अंदर ही इनबिल्ट होती है, अपकमिंग फ़ोन्स में होएगी। उससे क्या आएगा, जितना भी गेम खेलोगे या कुछ भी चलाओगे फ़ोन पर वो हीट बिल्कुल भी नहीं होने वाला, वो एज it is रहेगा, तो बिल्कुल भी गर्म नहीं होने वाला एप्पल यूज़र्स। तो मैग सेफ कूलिंग केस अभी आएगा, और तो ये वाली बहुत अच्छी चीज़ है। अब देखो गाइस, ईयरफोन कौन नहीं यूज़ करता, मैं भी करता हूँ। <laughs> ये तो एप्पल वाले हैं, पर जो ग्लो बीट्स है वो हमारे लिए लेके आया है पावर बीट्स, या पावर बीट्स हमारे लिए लेके आया है न्यू ग्लो ईयरफोन। बिल्कुल सही सुना आपने, जो पावर बीट्स कंपनी आपने सुनी होगी तो वो अपने न्यू ईयरफोन लॉन्च करने वाला है। वो ईयरफोन कैसे होंगे बता देता हूँ। जो ईयरफोन है वो ग्लो करेंगे ना, रा, रात को ग्रीन कलर में, तो बहुत ही अच्छे लगेंगे चमकते हुए ईयरफोन्स। तो जो तो ये नॉर्मल वालों से तो यार बहुत ही अच्छा है वाइट कलर ब्लैक कलर तो कुछ ग्लो पावर बीट्स ने कुछ हट के चीज़ बनाई है तो ये बहुत ही अच्छी चीज़ है, पर ये अभी लॉन्च होएगी। ये सारी देखो न्यूज़ थी जो कि मुझे आपके साथ शेयर करनी थी। तो जो अगली चीज़ शॉर्टलिस्ट की है मैंने आप सबके लिए वो है सोनी का न्यू कैमरा जो कि इंडिया में सोनी ने लॉन्च किया है। तो वो है सोनी का न्यू कैमरा जो कि सोनी के तो यार बढ़िया कैमरा होते हैं व्लॉग करने के लिए। तो न्यू कैमरे का नाम है सोनी अल्फ़ा सेवन सी, ठीक है। ये इंडिया में लॉन्च हो चुका है और 24.2 एमपी और 10 एफपीएस में रिकॉर्डिंग करता है। बाकी इसकी जो एक बॉडी होती है कैमरे की, उसका प्राइस है एक लाख अड़सठ हज़ार रुपये एक बॉडी का, ठीक है। और फुल फ्रेम कैमरा है विद आई कांटेक्ट, तो ये बहुत ही बढ़िया कैमरा है यार, बहुत ही बढ़िया। तो जो अगली चीज़ है वो हमारे पोको लवर्स के लिए है। पोको लवर्स आप सबके लिए आ गई बात। तो वो है पोको का जो फ़ोन अगला होने वाला है वो है Poco M three, upcoming phone Poco का। तो वो उसकी डेट भी पोको वालों ने कंफर्म कर दी है, ये गूगल पे न्यूज़ थी, तो मैंने इसको भी देखो शॉर्टलिस्ट कर लिया है। पोको एम थ्री अभी जो अगला फ़ोन है पोको का वो होएगा नवंबर ट्वेंटी फोर ट्वेंटी ट्वेंटी को, नवंबर twenty four two thousand twenty twenty में पोको का एम थ्री लॉन्च होने वाला है। तो देखो अब मॉनिटर की बात कर ले जाए तो एल जी, सैमसंग और भी कंपनी के मॉनिटर होते हैं, पर जो बेस्ट मॉनिटर होता है वो तो मुझे तो एल जी का ही, सैमसंग का लगता है, ठीक। तो सैमसंग के मॉनिटर की बात हो रही है तो वाह, सैमसंग का मॉनिटर भी आ गया है। तो देखो new Samsung monitor M seven, ये सैमसंग का न्यू मॉनिटर है और इसकी बात ये वाली अच्छी है कि पीसी और मोबाइल कनेक्टिविटी के साथ ये वर्क करता है। और इसमें दो साइज़ आते हैं, थर्टी टू इंच वाला और एक ट्वेंटी सेवन इंच वाला। तो अब देखो थर्टी टू इंच वाला ऑब्वियसली महंगा होएगा, फिर ट्वेंटी सेवन इंच वाला थोड़ा सा प्राइस कम होएगा। तो ये new Samsung monitor M seven launch है। सो गाइज़ अब हम अगर बात कर लें रियलमी, रियलमी के जो फ़ोन होते हैं, तो रियलमी का फाइव जी फ़ोन लॉन्च होने वाला है नाइनटीन नवंबर, कंफर्म डेट है, पर ये अभी इंडिया में नहीं होने वाला। इंडिया में अभी किसी को भी नहीं पता कब होएगा। तो ये रियलमी का पहला फाइव जी फ़ोन होने वाला है और नाइनटीन नवंबर कंफर्म डेट।
देखना यह है कि गाइस इंडिया में कब तक ये फ़ोन आएगा। पर अभी मैं आपको बता देता हूँ, जो एप्पल का आईफोन 12 मिनी है तो उसको अभी तो यही कहा गया है वर्ल्ड का स्मॉलेस्ट 5G phone और बहुत ही बिल्ड क्वालिटी इसकी स्क्रीन की बहुत ही बढ़िया है। पर यह है कि 12 प्रो और 12 प्रो मैक्स से अगर हम कंपेयर करें 12 मिनी को तो स्क्रीन बहुत ही छोटी है, पर पावरफुल स्क्रीन है, गिरेगी तो डरो मत, टूटेगा नहीं। और बाकी 12 प्रो के फिर मिनी से थोड़ी बड़ी, फिर 12 प्रो मैक्स की फुल साइज़ की बड़ी स्क्रीन है। तो पर 5G phone है 12 मिनी। एप्पल की बात हो रही है तो यार न्यूज़ आके आई है बाहर। एप्पल एयरपॉड्स थ्री जो अभी एयरपॉड्स प्रो लॉन्च हुए थे तो एप्पल एयरपॉड्स थ्री लॉन्च होने की डेट तो नहीं आई, पर ईयर कौन सा है वो एप्पल वालों ने बताया है। तो जो ईयर है वो है 2021। एप्पल एयरपॉड्स थ्री एक चीज़ नहीं है, दो दो चीज़ें हैं। तो एप्पल का मिनी एलईडी आईपैड, तो यार मुझे देखो एयरपॉड्स में इतना शौक़ नहीं है, पर मुझे एयर आईफोन आईपैड्स इनमें इंटरेस्ट है। तो जैसे ही जब भी लॉन्च होएगा ipad mini एलईडी तो मैं सबसे पहले जाऊंगा और एक बार ज़रूर से देखूंगा कैसा है यार, क्या डिफरेंस है और आईपैड में से, क्योंकि नाम से इतना इंटरेस्टिंग लग रहा है एप्पल मिनी एलईडी आईपैड, वाह। तो मैं भी आई वैसे तो आईपैड अभी six generation iPad mini six launch होने वाला है, अभी मिनी फाइव हुआ है ना मिनी सीरीज़ में, तो वही लेटेस्ट है। तो देखते हैं इसमें क्या होएगा। और ये 2021 के फर्स्ट हाफ में लॉन्च होने वाला है। तो ये एप्पल हमारे टॉम आ गया है, टॉम। <laughs> तो या और अब बात कर लेते हैं गाइस, एप्पल का तो इतना भर के न्यूज़ आ रहा है यार आजकल, क्या बताऊं। तो आपने फोल्डेबल फ़ोन्स के बारे में तो देखो सुना ही होएगा। तो जो फोल्डेबल फ़ोन्स होते हैं वो एप्पल ने अभी तक बिल्कुल भी नहीं निकाले। तो न्यूज़ पढ़ रहा था कि एप्पल अपना एक फोल्डेबल फ़ोन निकालने वाला है, बिल्कुल भी कुछ चेंज नहीं होएगा, बस उसका बैग भी बिल्कुल सेम है, बस ये है कि वो फोल्डेबल फ़ोन है। तो वो अभी नहीं आने वाला, अगले साल भी नहीं आने वाला, थोड़ा टाइम लगेगा, सब्र करो। वो 2020 2022 में आने वाला है। तो ये एप्पल का पहला आईफोन होएगा जो कि फोल्डेबल आईफोन है। ये थी जो आज मुझे सुबह इंफॉर्मेशन मिली गूगल के थ्रू। तो होप करता हूँ आपको देखो बढ़िया लगा होगा। और आज की वीडियो यार मैंने कुछ डिफरेंट बनाने की सोची, वैसे तो आपको देखो, मुझे पता ही है आप सबको कि मेरे चैनल पे ऑल इन वन कंटेंट आपको मिलने वाला है। तो जैसे कि प्रैंक हो गया, चैलेंज हो गया, टेक्निकल वीडियो हो गई, अनबॉक्सिंग हो गई, रिव्यू हो गई, और भी बहुत कुछ है। तो पर जो मेरे कुछ भाई हैं उनको टेक्निकल वीडियो पसंद है, इवन मैं भी टेक्निकल चीज़ों का बहुत शौकीन हूँ, और कुछ लोग हैं उनको मेरी सारी वीडियो पसंद है। तो मुझे यार सबका ध्यान और ख्याल रख के चलना पड़ता है। तो आज थोड़ी सी अपने टेक्निकल भाइयों के लिए वीडियो थी, तो टेक्निकल भाइयों लाइक करो जल्दी से, चैनल को सब्सक्राइब करो Harman Vlogs. और और गाइस मैंने जो शुरू में बताया था कि जो पबजी मोबाइल है इंडियन वर्जन वो वापस आने वाला है। और इस वीडियो के तुरंत बाद ही मैंने एक अपने कम्युनिटी टैब में एक पोल डाला है कि पबजी मोबाइल वापस आएगा ट्वेंटी तारीख तक या नहीं। तो उस पर जाओ एक बार देखो कि अपना मतलब जो आपको लग रहा है उस पर वोट दीजिए। तो फिर देखते हैं कि कितने लोग कह रहे हैं कि आएगा और पक्का फिर हो ही जाएगा, कब तक आएगा। और ये भी बताना मुझे इस वीडियो के कमेंट तो यार बंद भी हो सकते हैं। तो आप मुझे, मैंने आपको बताया था कुछ भी इंक्वायरीज़ हो, कुछ भी सोशल मीडिया के थ्रू पूछना हो तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे डीएम कर सकते हो, आईडी स्क्रीन पे आपको मेरी दिख रही होगी। और बाकी अकाउंट का लिंक इन डिस्क्रिप्शन। और मैंने आपको बताया था मेरा गेमिंग चैनल भी है खिलाड़ी जीरो सेवन, उस पर मैं गेमिंग वीडियोस डालता हूँ पबजी की, और उस पर रोड टू थाउजेंड सब्सक्राइबर है। चैनल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जल्दी सब्सक्राइब करो। Harman Vlogs चैनल पे फाइव के का टारगेट है, पूरा करवाओ या। तो गाइस अब मैं यहाँ से जा रहा हूँ, बाय आपको करके। तो अगली पक्का नहीं कह सकता, अगली वीडियो, ये vlog, technical unboxing and review, prank और चैलेंज मे बी टेक्निकल हो सकती है या मे बी अनबॉक्सिंग भी हो सकती है किसी चीज़ की। तो उसके लिए तो यार स्टे ट्यून्ड। तो तब तक के लिए मैं अगली मिलता हूँ, चलो <laughs> बाय। होप करता हूँ बढ़िया लगी वीडियो, लाइक शेयर कमेंट जाएगा, सब्सक्राइब कर देना। तब तक के लिए बाय।